Hello dear friends, नमस्कार। आपसे रिक्वेस्ट है कृपया पूरी वीडियो को देखें। तो आज का मॉक टेस्ट देख का पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, झारखंड के बाद निर्मित प्रथम जिला कौन था? ऑप्शन ए है सिमडेगा, बी है रामगढ़, सी है लातेहार, डी है लोहरदगा। तो वन का आंसर होगा option number C Latehar. Next question देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है टू नंबर, अकबर के किस सेनापति के नेतृत्व में मुगल सेना ने पंद्रह सौ पचासी ईस्वी में छोटा नागपुर खास के लिए नागवंशी शासक मधुकरण शाह यानी मधु सिंह को मुगलों के अधीनस्थ बनाया गया था? ऑप्शन ए है शाहबाद खां कंबू, बी है मलिक काफूर, सी है बैरम खान, डी है इनमें से कोई नहीं। तो सेकंड का आंसर होगा option number A Shahabad Khan Kambu. Next question है थर्ड नंबर, किस आंदोलन को शुरुआत में कुड़ुख यानी कुडुख धर्म के नाम से जाना जाता था? ऑप्शन ए है ताना भगत आंदोलन, बी है बिरसा मुंडा आंदोलन, सी है तिलका मांझी आंदोलन, डी है इनमें से कोई नहीं। तो थर्ड का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए ताना भगत आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन है फोर्थ नंबर, मृदा शोध एवं अनुसंधान संस्थान केंद्र का किस जिले में अवस्थित है? ऑप्शन ए है रांची, बी है देवघर, सी है हजारीबाग, डी है पूर्वी सिंहभूम। तो फोर का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हजारीबाग में जो है मृदा शोध एवं अनुसंधान संस्थान केंद्र स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव नंबर, फुलडुंगरी किस शहर के निकट स्थित है? ऑप्शन ए है जमशेदपुर, बी है घाटशिला, सी है धनबाद, डी है सिंदरी। तो फाइव का आंसर होगा option number B Ghatshila. Next question है सिक्स नंबर, झारखंड राज्य में अनुसूचित जनजाति के लिए कितने आवासीय विद्यालय संचालित हैं? ऑप्शन ए है एटी नाइन, बी है सेवेंटी सेवन, सी है नाइन्टी एट और डी है फिफ्टी सिक्स। तो सिक्स का आंसर होगा option number A eighty nine. Next question है सेवन नंबर, अल्पसंख्यक समुदाय के विरासत को संरक्षित करने के लिए कौन सी योजना लागू की गई है? ऑप्शन ए है विरासत विकास योजना, बी है भूमि विकास योजना, सी है हमारी धरोहर योजना, डी है इनमें से कोई नहीं। तो सेवन का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी हमारी धरोहर योजना। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट नंबर, झारखंड के प्रथम गणतंत्र व्यवस्था का उदाहरण कौन से प्रशासनिक व्यवस्था प्रस्तुत करती है? भारत का जो प्रथम गणतंत्र व्यवस्था था इसका उदाहरण कौन सा प्रशासनिक व्यवस्था था? तो ऑप्शन ए है मुंडा शासन व्यवस्था, बी है मुंडा मानकी शासन व्यवस्था, सी है मांझी परगना शासन व्यवस्था, डी है नागवंशी शासन व्यवस्था। तो एट का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी मुंडा मानकी शासन व्यवस्था। मुंडा शासन व्यवस्था और मुंडा मानकी शासन व्यवस्था दोनों ही अलग हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 9 नंबर, 1913 ईस्वी में गिरिडीह में खंभे पर आवर स्वाधीन भारत शीर्षक के पर, पर्चे जो है किसने चिपकाए थे? ऑप्शन ए है बिरसा मुंडा, बी है सिद्धू कान्हू, सी है बुद्धू भगत, डी है निर्मल चंद्र बनर्जी। तो 9 का आंसर होगा option number D Nirmal Chandra Banerjee. Next question है 10 नंबर, देवघर षड्यंत्र केस में कुल कितने व्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया था? ऑप्शन ए है 20, बी है 30, सी है 40, डी है 50। तो 10 का आंसर होगा option number A 20। Next question है 11 नंबर, योजना बनाओ अभियान का संबंध किस क्षेत्र से है? ऑप्शन ए है प्रौद्योगिकी के विकास के क्षेत्र में, गांव के समग्र विकास के क्षेत्र से, तकनीकी शिक्षा विकास के क्षेत्र से, पशुपालन के विकास के क्षेत्र से। तो 11 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी गांव के समग्र विकास के लिए। योजना बनाओ अभियान के बारे में बताता हूं आपको। गांव के समग्र विकास के लिए जो है ग्रामीण लोगों के सहयोग से और पंचायतों के साथ मिलकर योजना बनाओ अभियान की शुरुआत सरकार द्वारा किया गया था। झारखंड के सभी गांव में योजना बनाओ अभियान जो है 2015-16 ईस्वी में चलाया गया था। इसके तहत बनाए गए योजनाओं का कार्यान्वयन जो है मनरेगा और 14वें वित्त आयोग से ग्राम पंचायत को मिलने वाली राशि तथा ग्राम विकास के अन्य कार्यक्रमों की राशि से किया जाएगा। ऐसा इस योजना का सिद्धांत था। नेक्स्ट क्वेश्चन है 12 नंबर, मुंडा जनजाति में पाहन को दी जाने वाली लगान मुक्त भूमि को क्या कहा जाता है? मुंडा जनजाति में पाहन जो है पुजारी को कहा जाता है, यानी पुरोहित को। तो ऑप्शन ए है डाली कटारी भूमि, बी है मुंडा कर्म भूमि, सी है मुंडा परहा भूमि, डी है इनमें से कोई नहीं। तो 12 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए डाली कटारी भूमि। नेक्स्ट क्वेश्चन है 13 नंबर, ब्राह्मणी नदी कहाँ से निकलती है, यानी ब्राह्मणी नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? तो ऑप्शन ए है छोटा नागपुर पठार, बी है दुधवा पहाड़ी दुमका, सी है नेतरहाट की पहाड़ी, डी है ब्रह्मगिरी की पहाड़ी। तो 13 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी दुधवा पहाड़ी दुमका। नेक्स्ट क्वेश्चन है 14 नंबर, जामताड़ा के किस नेता ने खून तथा आंसू एवं अन्य इतिहासकारों के माध्यम से आंदोलन को जगाए रखा था? जामताड़ा के जो है कौन सा नेता था जो कि खून, आंसू और अन्य इतिहासकारों के माध्यमों से जो है वह जो है आंदोलन को जारी रखा था? तो ऑप्शन ए है फनी मुकुट राय, बी है प्रताप राय, सी है निर्मल चंद्र बनर्जी और डी है नरसिंह राय। तो 14 का आंसर होगा option number D Narsingh Rai. Next question है 15 नंबर, झारखंड में 2011 में आयोजित 34वें राष्ट्रीय खेल के दौरान किसने खेल मशाल जलाई थी? ऑप्शन ए है दीपिका कुमारी, बी है अरुण, अरुणा मिश्रा, सी है पूर्णिमा महतो और डी है निक्की प्रधान। तो 15 का आंसर होगा option number A Deepika Kumari. Next question है 16 नंबर, झारखंड में खेल महाकुंभ जो है कब प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन ए है 2015, बी है 2017, सी है 2019, डी है 2016।
तो झारखंड में जो है खेल महाकुंभ प्रारंभ किया गया था 2016 ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है 17 नंबर, चाणक्य के अपनी प्रसिद्ध रचना अर्थशास्त्र में झारखंड को किस नाम से जाना जाता है, यानी किस नाम से संबोधित किया गया था? ऑप्शन ए है कुकरा प्रदेश, बी है कुकुट प्रदेश यानी कुकुट देश, सी है खुखरा, डी है छोटा नागपुर। तो चाणक्य के अर्थशास्त्र में जो है झारखंड को कुकुट देश के नाम से जाना जाता था। 17 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कुकुट देश। नेक्स्ट क्वेश्चन है 18 नंबर, पाहन गांव बनाता है और महतो गांव चलाता है, यह परंपरा किस जनजाति में देखी जाती है? ऑप्शन ए है उड़ाव, बी है संथाल, सी है मुंडा, डी है हो। तो पाहन गांव बनाता है और महतो गांव चलाता है, यह परंपरा जो है यानी यह कहावत जो है उड़ाव जनजाति में है। 18 का आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए उड़ाव जनजाति। नेक्स्ट क्वेश्चन है 19 नंबर, बिरसा मुंडा के गुरु का नाम क्या था? ऑप्शन ए है गया मुंडा, बी है आनंद आनंद पांडे, बी सी है सुरगा मुंडा, डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर होगा option number B Anand Pandey. Next question है 20 नंबर, झारखंड खेल प्राधिकरण का गठन कब हुआ था? तो ऑप्शन ए है 2004-5 में, बी है 2007-8 में, सी है 2005-6 में, डी है 2014-15 में। तो झारखंड खेल प्राधिकरण का गठन जो है 2005-6 में किया गया था। Thanks for watching video and thanks for giving mock test.